Hello everyone, welcome back to the तूफानी सेशन ऑफ our channel. मैं तूफानी क्यों बोल रहा हूं? बिकॉज लास्ट टाइम जब हम लोग ने सेशन नंबर वन Share MARKET के रिलेटेड जब हम लोग ने रिलीज किया, काफी बच्चों की उसकी पहले डिमांड थी कि सर हम लोग इंजीनियर से Engineering फील्ड से बिलोंग करते हैं, साइंस फील्ड से बिलोंग करते हैं और कोई कोई कॉमर्स फील्ड, आर्ट्स फील्ड वाले भी अपने बच्चे हैं, तो उनको ये बेसिक नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आज के मतलब आज के ज़माने में Share MARKET को हम लोग बिल्कुल सेकेंड साइड ऑफ इनकम की तौर पे जरूर देख सकते हैं, अगर आपके पास प्रॉपर नॉलेज रहेगा, प्रॉपर टेक्निकल स्किल रहेगा तो। तो उसी के लिए अब हम लोग ने सोचा कि चलिए अपने स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा बहुत साइड इनकम जनरेट करते हैं, हम लोग बोलते हैं ना साइड हसल जनरेट करते हैं, तो उसी के अनुसार हम लोग ने ये सीरीज चालू किया है। आज है उसका सेकंड सेशन। अगर अभी तक आपने फर्स्ट सेशन नहीं देखा है तो जरूर जाके देखना। आज क्या पढ़ रहे होंगे हम लोग? आज सबसे important parameters of share market, that is Sensex and Nifty, ये दोनों के बारे में हम लोग को पढ़ना है। मार्केट किसके ऊपर चलता है, चलता नहीं है, दौड़ता है, राइट जी। ये हम लोग ये दोनों पैरामीटर्स के अनुसार पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मैं आपसे चाहता हूं फटाफट मोहब्बत के साथ लाइक कर दो, शेयर कर दो सारे अपने फ्रेंड्स लोग के साथ, फैमिली मेंबर्स के साथ, क्योंकि ये जो सीरीज है ये सबको काम आने वाली है, राइट। एंड सबको कहिए सब्सक्राइब जरूर करिए। आप हमारे WhatsApp ग्रुप और टेलीग्राम चैनल का भी बिल्कुल फायदा उठा सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया है। Business related, mathematics related, engineering related, motivation related सारी सीरीज हम लोग ने इंस्टाग्राम पे चालू कर दी है, जरूर जाके फॉलो करना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहले आज हम लोग पढ़ रहे होंगे कि एग्जैक्टली ये Sensex और Nifty है क्या, ये किसके ऊपर डिपेंड है। तो सबसे पहले मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड देना चाहता हूं, किस टाइप का ये बैकग्राउंड है। तो सबसे पहले आपको पता होना बहुत जरूरी है what is BSE and what is NSE. Okay, what is BSE? BSE stands for Bombay Stock Exchange and NSE stands for National Stock Exchange. नाम से ही झलक रहा है जिसका काम, वाह जी, नाम से ही झलक रहा है जिसका काम, मतलब बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जिसका हेड ऑफिस ऑब्वियसली अपने बॉम्बे में है, मुंबई में है। National stock exchange head office कहाँ है आपको आगे पता चल जाएगा आगे आने वाली वीडियो में, राइट जी। तो जरूर आपको ये दो पैरामीटर पहले पढ़ना जरूरी है कि Share MARKET, अपने इंडिया का जो Share MARKET है, Stock MARKET है, उसके दो मेजर एक्सचेंजेस है, that is BSE and NSE. अभी आप कहोगे सर व्हाट, हम लोग को Sensex और Nifty के बारे में जानना है, ये सब तो बाद में बताइए, बट मैंने पहले ही कहा बैकग्राउंड जानना बहुत जरूरी है, तब जाके आपको ये Sensex एंड Nifty का कॉन्सेप्ट समझेगा। ओके, तो चलिए BSE और NSE कैसे दिखता है, तो ये है अपने बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की बिल्डिंग।
जहां पे पूरा कारोबार चलता रहता है, और ये है NSE की बिल्डिंग जहां पे पूरा National Stock Exchange का कारोबार चलता रहता है। यार ये दो जगह है ना जहां पे पूरा देश का इकोनॉमी ऊपर से नीचे ऊपर से नीचे हर दिन होते रहता है, हर दिन ऊपर से नीचे ऊपर से नीचे होते रहता है, राइट है जी। तो इन दो बिल्डिंग्स को बहुत अहमियत है जनाब, राइट। तो चलिए थोड़ा सा बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज को डिटेल ही पढ़ते हैं। ये बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, देखो कोई भी कॉन्सेप्ट Share Market की बताओ ना तो सबसे पहले लोग बोलते हैं सर शेयर बताइए इसके अंदर के। तो मैं पहले बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के अंदर, मतलब उसके अंडर कितने शेयर्स आते हैं और कौन से कौन से आते हैं, कुछ एग्जांपल मैं आपको देना चाहता हूं। फॉर एग्जांपल सबसे पहले भारती एयरटेल लिमिटेड, जो अपना एयरटेल है ना, हाँ टेन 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 टेन, हाँ वही वही वही, राइट। उसके बाद आता है एशियन पेंट्स, बेहद इंपॉर्टेंट, घर घर लगता है पेंट, वही है Asian Paints, right. ITC limited, बहुत सारे प्रोडक्ट्स, आपको पता भी नहीं रहेगा इतने सारे प्रोडक्ट्स आईटीसी कंपनी के अंदर आते रहते हैं। उसके बाद आता है एचसीएल टेक्नोलॉजीज लिमिटेड, एचसीएल सबको पता है टेक्नोलॉजी के फील्ड में काफ़ी बड़ा नाम है। एंड उसके बाद रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, यार देश की इकोनॉमी जो चलाते हैं ऐसे हम कह सकते हैं वो रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। ये कुछ स्टॉक मैंने इसके अंदर BSE के अंदर आपको बताया है। अभी आप कहोगे सर इतने ही स्टॉक्स BSE के अंदर आते हैं क्या? ना जी ना, BSE के अंदर बहुत सारे स्टॉक्स हैं। अभी आप बोलोगे सर कितने स्टॉक्स आते हैं एग्जैक्टली BSE के अंदर, तो उस बारे में देखते हैं एक दफा। The Bombay Stock Exchange which is the oldest stock exchange of our country, सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है अपने इंडिया का, that is BSE। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंस है इस स्टॉक एक्सचेंज को। एंड 200, 500, हजार स्टॉक, हजार कंपनी नहीं है, 5000 कंपनी इसके अंडर लिस्टेड है। मतलब 5000 कंपनी के द्वारा ये BSE का कारोबार चलाया जाता है। एंड सो ऑन काउंटिंग, हर साल बहुत सारी कंपनी जिसमें लिस्टेड होती रहती है। तो BSE का कारोबार बहुत ही ज़्यादा बड़ा है। एंड उसके अनुसार और भी कुछ आपको बताना चाहता हूँ, लेकिन उसके पहले अभी BSE पढ़ाना तो NSE का भी पढ़ना अपना काम है। मतलब BSE को इतना इंपॉर्टेंस है तो NSE को क्यों नहीं? नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो NSE ये National Stock Exchange है, इसके, इसके अंडर पूरे इंडिया के रिलेटेड जो भी कंपनीज है, अपने पूरे देश के रिलेटेड जो भी कंपनीज है वो जरूर आते रहती है। कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपको देना चाहता हूँ, जैसे कि ये विप्रो बहुत बड़ा नाम, उसके बाद ब्रिटानिया, आ, खाएगा बिस्किट वही है Britannia, HDFC bank private sector में सबसे बड़ी बैंक, उसके बाद TCS, यार क्या ही बोलो इस कंपनी के बारे में, इंजीनियरिंग वालों को इसकी अहमियत पता है। एंड उसके बाद एशियन पेंट्स, अभी आप बोलोगे कि सर एशियन पेंट्स वहाँ भी आया यहाँ भी आया, ऐसे होता है क्या? तो कुछ कॉमन कंपनीज भी होती है।
ज़रूर BSE और NSE में ढेर सारी कंपनी है जो कॉमन होती है। ऐसा कुछ भी नहीं है कि इसने NSE में पार्टिसिपेट किया है तो वो BSE में नहीं जा सकता, ऐसे कुछ भी नहीं है। बहुत सारी कंपनीज दोनों में कॉमन है, कारोबार सबका साथ में चलता रहता है। थोड़ा NSE के बारे में और बताना चाहता हूँ। NSE में क्या-क्या होता है, NSE में कितनी कंपनी, अभी तो मैंने पांच बताई, तो क्या पांच पचास सौ होती है? नहीं, NSE के अंदर more than 1600 plus companies listed है। कितना? 1600 से ज्यादा कंपनी लिस्टेड है। And there are many common stocks between BSE and NSE. जैसे मैंने कहा दोनों में बहुत सारे कॉमन स्टॉक्स जरूर है। ओके, अभी आप कहोगे सर थोड़ा जो थंबनेल है ना उस बारे में बताइए, Sensex क्या है? ये BSE, NSE ये सब समझ गया, Sensex क्या है? तो जनाब Sensex एग्जैक्टली होता क्या है? मैं सीधी सीधी भाषा में बताऊं तो sensitive index that is called as an Sensex. क्या बोला मैंने? Sensitive index that is called as an Sensex. अभी ये सेंसिटिव इंडेक्स मतलब एग्जैक्टली है क्या? Sensex which stands for stock exchange sensitive index. Stock exchange का सेंसिटिव इंडेक्स, थोड़ा भी एक कंपनी का प्रॉफिट कम हो गया, लॉस ज्यादा हो गया, तुरंत Sensex का ऊपर उसका पूरा इफेक्ट दिख जाता है। और Sensex के ऊपर इफेक्ट दिखा तो पूरे कंट्री के इकोनॉमी के ऊपर उसका इफेक्ट दिखना शुरू हो जाता है, राइट। तो STOCK MARKET की ये क्या है? रिलेटेड टू BSE होता है ये Sensex. किसके रिलेटेड होता है? तो Sensex जो है वो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के रिलेटेड होता है। तो सोचिए पांच हजार कंपनी, पांच हजार से ज्यादा कंपनी Sensex को चलाती रहती है। ओके, एंड सिंपल वर्ड्स में बताऊं तो कंबाइंड वैल्यू, अभी पांच हजार कंपनी है तो आप बोलोगे सर चार हजार भी जो कंपनी है, फोर थाउजेंड जिसका रैंक है, वो कंपनी से इतना ज्यादा इफेक्ट तो होगा नहीं, जरूर नहीं होगा। तो Sensex जो ज्यादा से ज्यादा फ्लक्चुएट होता है, कम ज्यादा होता है, वो पहले तीस कंपनी के ऊपर वो होते रहता है। तो वही हम लोग ने यहाँ पे लिखा है, is the combined value of stocks of specific companies listed under Bombay Stock Exchange. Specific domains होते हैं यार, मतलब जैसे एनर्जी डोमेन हो गया है ना, डे टू डे लाइफ वाले जो डोमेन होते हैं उसके अनुसार हो गया, स्टील इंडस्ट्री होती है, है ना, uh, मतलब इलेक्ट्रिक इंडस्ट्री होती है, उसके बाद IT इंडस्ट्री होती है। ये सारे जो इंडस्ट्रीज है इसके जो टॉप कंपनीज है वो तीस कंपनीज इसका ज़्यादा से ज़्यादा कारोबार चलाती है और इस तीस कंपनी के अनुसार Sensex ऊपर नीचे ऊपर नीचे होते रहता है, राइट जी। थोड़ा अभी आप बोलोगे सर Sensex का और भी बताइए, थोड़ा डिफरेंस क्या है, बट डिफरेंस जानने से पहले आपको Nifty क्या है ये जानना बहुत ज़रूरी है। What is Nifty? मैं सीधी भाषा में बताऊं, Nifty एकदम दिमाग में अगर आपको इधर टैटू छपवा लेना है ना, तो Nifty का सिंपल मीनिंग है नाइस फिफ्टी। वाओ, नाइस फिफ्टी मतलब जो नाइस कंपनीज है, जो एकदम मतलब यार जो बादशाह कंपनीज है, पचास बादशाह company, nice fifty, that is called as a Nifty. But exactly इसका फुल फॉर्म क्या है तो देखते हैं। Nifty stands for National Stock Exchange fifty। जैसे मैंने कहा नेशनल के रिलेटेड है, National Stock Exchange के रिलेटेड है, NSE के रिलेटेड है, लेकिन कितनी कंपनी इसका कारोबार चलाती है? पचास कंपनी, सोलह सौ से ज्यादा कंपनी इसके अंडर है जरूर, लेकिन पहली पचास कंपनी इसका कारोबार चलाती रहती है। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट इंडेक्स है ये Nifty. इससे आप गेस कर सकते हो whether market is moving up और it is falling down. Okay, अभी आप बोलोगे सर इसके बीच में का डिफरेंस बता दीजिए, तो BSE और NSE के बीच में का डिफरेंस क्या है? तो एक एक डिफरेंस मैं बताता हूं जो आपको मेजरली फोकस करना पड़ेगा इसका अगर स्टडी आपको डिटेल में करना है तो। तो सबसे पहला डिफरेंस है Nifty is related to NSE, that is National Stock Exchange, and Sensex is related to BSE, that is Bombay Stock Exchange. Nifty किसके साथ होता है? NSE के साथ होता है, और Sensex किसके साथ होता है? BSE के साथ होता है। ये मेजर डिफरेंस है। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट डिफरेंस क्या है? Difference, major difference between Nifty and Sensex is fifty companies are indexed in Nifty while thirty companies are indexed in Sensex. समझ रहे हो, पचास कंपनी Nifty का कारोबार चलाती है और तीस कंपनी Sensex का मेजर कारोबार चलाती रहती है। Okay, and the final difference which is like a history, that is Sensex is older than the Nifty. Nifty ऐसे देखा गया तो अभी अभी आया है, Sensex कई सालों से चलता आ रहा है। इसके लिए कहते हैं बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, जो अपना BSE है वो बहुत पुराना है, सबसे ओल्डेस्ट और सबसे लार्जेस्ट स्टॉक एक्सचेंज, सबसे लार्जेस्ट इंडेक्स बोल सकते हैं हम लोग इसको, एक्सचेंज नहीं इंडेक्स बोल सकते हैं, जो अपने पूरे इंडिया के STOCK MARKET को चलाता रहता है। तो ये था कुछ Sensex और Nifty के बारे में। ऐसे ही SHARE MARKET के डिटेल्ड और एक एक पैरामीटर को पढ़ने वाले वीडियोस अपने चैनल के ऊपर आने वाले हैं, तो ज़रूर अपने चैनल को आपका प्यार की ज़रूरत है, फटाफट से लाइक कर दो एंड शेयर करना बिल्कुल भूलिएगा नहीं, सब्सक्राइब भी कर दो एंड ऐसे ही प्यार बरसाते रहो। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में STOCK MARKET के, तब तक के लिए bye bye, take care and thank you so much guys.